हेलो फ्रेंड्स, मेरे palmistry and astrology video channel पे आपका स्वागत है। तो आज हम एनालिसिस करेंगे सैंड का और चेक करेंगे इसमें क्या-क्या नई चीज़ें हमें सीखने के लिए मिलती हैं। तो एज यूजुअल शुरू करूंगा फिंगर्स के एनालिसिस से, उसके बाद चेक करेंगे फिंगर्स की सेटिंग को एंड माउंट्स को, और सबसे लास्ट में हम चेक करेंगे लाइंस को। इस तरह से पूरे हैंड का जो एनालिसिस है हम कंप्लीट करेंगे। तो चलिए मैं शुरू करने जा रहा हूं, साथ साथ ड्रॉ करता जाऊंगा आपके लिए ताकि आपको समझने में कोई दिक्कत ना हो। दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले आपको बताना चाहूँगा, यह जो नंबर आपको आपकी स्क्रीन के ऊपर नज़र आ रहा है यह मेरा WhatsApp नंबर है। अगर आप भी अपने हाथ की वीडियो बनवाना चाहते हैं या फ़ोन कंसल्टेशन लेना चाहते हैं तो आप हमें WhatsApp के ज़रिए, सिगनल के ज़रिए या फिर टेलीग्राम के ज़रिए मैसेज सेंड कर सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं इनकी जो हथेली है कुछ इस तरह से एक स्क्वायरिश फॉर्मेशन में नज़र आ रही है, जो इंडिकेट करती है एक हार्ड वर्किंग टाइप की नेचर को। और अगर इनकी फिंगर्स की बात की जाए तो आप यहाँ पर देख सकते हैं फिंगर्स काफ़ी थिक हैं और साथ ही साथ सभी फिंगर्स पर आपको कुछ इस तरह की बारीक सीधी खड़ी रेखाएं नजर आएंगी। इस तरह की रेखाओं का होना काफ़ी अच्छा माना जाता है। ऐसी रेखाएं होने से नेटिव मिलनसार स्वभाव का रहता है, दूसरों के साथ बहुत अच्छे से तहजीब से पेश आने वाली नेचर ऐसे व्यक्ति की रहती है। अगर हम बात करें फिंगर्स की थिकनेस की तो आप यहाँ पर देख सकते हैं फिंगर्स बेस से बिल्कुल काफ़ी थिक नज़र आ रही हैं। इस तरह की फिंगर्स का होना इंडिकेट करता है कि नेटिव की एनर्जी एंड स्टेमिना काफ़ी बेहतर रहने वाला है। अगर हम लेंथ की बात करें तो आप देख सकते हैं इनके हाथ में तर्जनी उंगली काफ़ी थिक है और काफ़ी अच्छी लेंथ में है। इस तरह की गुरु फिंगर का होना इंडिकेट करता है कि नेटिव नॉलेजेबल रहेगा। ऐसे व्यक्ति स्पिरिचुअल माइंडेड होते हैं, दूसरों को रास्ता दिखाने वाली पर्सनैलिटी ऐसे व्यक्ति की आपको देखने को मिल सकती है। अगर हम बात करें इनकी शनि फिंगर की तो काफ़ी अच्छी लंबाई में शनि फिंगर नजर आ रही है, बिल्कुल स्ट्रॉन्ग फिंगर है। इस तरह की शनि फिंगर का होना इंडिकेट करता है कि नेटिव काफ़ी मेहनती नेचर का होगा। ऐसे व्यक्ति डिसिप्लिन्ड होते हैं, एक न्यायप्रिय और अनुशासन प्रिय टाइप की पर्सनैलिटी ऐसे व्यक्ति की रहती है। अगर इनकी सूर्य फिंगर की बात की जाए तो आप यहाँ पर देख पाएंगे सूर्य फिंगर बिल्कुल स्ट्रेट लंबाई में इनकी तर्जनी के बिल्कुल इक्वल नजर आ रही है। इस तरह की सूर्य फिंगर नेटिव को काफ़ी क्रिएटिव माइंडेड बनाती है। ऐसे व्यक्ति की क्रिएटिविटी का लेवल काफ़ी स्ट्रांग रहता है, आर्टिस्टिक क्वालिटीज भी अच्छी रहती हैं। ऐसे नेटिव एक बहुत अच्छा सोशल सर्कल बना पाने में भी कामयाब रहते हैं। इस फिंगर का अच्छी लेंथ में होना नेटिव को थोड़ा रिस्क टेकर भी बनाता है। ऐसे व्यक्ति जीवन में रिस्क लेने से नहीं घबराते। कई बार तो अपनी धन की इन्वेस्टमेंट्स के मामले में भी रिस्क ले बैठते हैं, अपने धन को ऐसी जगहों पर इन्वेस्ट कर देते हैं जहां पर लॉस की संभावनाएं हों, जैसे शेयर मार्केट है, क्रिप्टो करेंसीज हैं, म्यूचुअल फंड्स हैं, ऐसी चीज़ों में भी नेटिव की रुचि रह सकती है। अगर हम बात करें इनकी मरकरी फिंगर की, तो आप देखेंगे लंबाई में यह फिंगर आपको इनकी सूर्य फिंगर के टॉप फैलेंज तक पहुंचती हुई नजर आ रही है। इस तरह की लंबी मरकरी फिंगर का होना नेटिव के स्ट्रॉन्ग कम्युनिकेशन स्किल्स को इंडिकेट करता है। ऐसे व्यक्ति का बिजनेस एक्यूमेन भी काफी अच्छा रहता है। ऐसे व्यक्ति अपने जीवन में अपने कम्युनिकेशन स्किल्स की वजह से ही तरक्की करते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं और चेक करते हैं इनके सभी माउंट्स को। उसके बाद हम चेक करेंगे इनकी सभी रेखाओं को भी। तो यहां पर आप देख सकते हैं इनका जो गुरु पर्वत का एरिया है, यह वाला एरिया आपको काफी उभरा हुआ नजर आएगा। बहुत अच्छी प्रोग्रेस लाइन यहां पर पहुंच रही है। इनकी जीवन रेखा और मस्तिष्क रेखा से निकलकर यह रेखा जो आपको इनके गुरु पर्वत के ऊपर पहुंचती हुई नजर आ रही होगी, इस तरह की रेखा को प्रोग्रेस लाइन का नाम दिया जाता है। और यहां पर यही रेखा एक क्रॉस का साइन बनाती हुई भी आपको नजर आएगी। गुरु पर्वत का ही वो एरिया होता है जहां पर क्रॉस का बनना या प्रोग्रेस लाइन का पहुंचना बहुत अच्छा माना जाता है। ऐसे व्यक्ति नॉलेजेबल होते हैं, अपनी नॉलेज की वजह से जीवन में अच्छी प्रोग्रेस कर पाने में जरूर कामयाब होते हैं। और अगर हम यहाँ पर देखें, आपको इनके अंगूठे पर इस एरिया में एक आंख जैसी आकृति बनती हुई नजर आएगी। इस तरह के चिन्ह को बुद्धाजाई का चिन्ह कहा जाता है। इसे पामिस्ट्री में यव का साइन भी कहते हैं और ऐसा चिन्ह हाथ पर बनना बहुत ही अच्छा होता है। इस तरह का चिन्ह होने से नेटिव की सिक्स सेंस बहुत स्ट्रांग होती है। आने वाली घटनाओं का पूर्वाभास लगा पाना, पूर्वानुमान लगाने की क्षमता होना काफी बेहतर क्षमता यह चिन्ह व्यक्ति को देता है। कुछ भी अच्छा या बुरा खुद के साथ होने वाला हो, अपने किसी रिलेटिव या मित्र के साथ होने वाला हो, ऐसी चीजों का आभास नेटिव को पहले ही हो जाता है। अगर हम बात करें इनके शनि पर्वत की, तो आप देखेंगे शनि का एरिया इस यहां से आपको हल्का सा दबता हुआ नजर आएगा और शनि माउंट का दबना अच्छा संकेत नहीं माना जाता। इस माउंट के दबने से जीवन में संघर्ष रहता है, जीवन में मेहनत भी नेटिव को अधिक करनी पड़ती है। कई सारे अप्स एंड डाउन्स नेटिव के जीवन में आते हैं। यहाँ पर आपको इनके हाथ में यहाँ से शुरू होने वाली भाग्य रेखा भी नजर आएगी, जो आगे चलकर हमें इनके फोर्क, जो इनकी, अ, हार्ट लाइन के लास्ट में बनने वाला फोर्क में मर्ज होती हुई नजर आ रही है। इस तरह की फेट लाइन का होना इंडिकेट करता है कि नेटिव की ओल्ड एज काफ़ी कंफर्टेबल रहेगी। यहाँ पर ऐसे व्यक्ति थर्टी के आसपास की एज के बाद तरक्की करते हैं और इस रेखा का शनि पर्वत के ऊपर इस तरह से मौजूद होना इंडिकेट करता है कि नेटिव की ओल्ड एज काफ़ी कंफर्टेबल रहने वाली है। अगर हम बात करें इनके सूर्य पर्वत की, तो आपको सूर्य पर्वत का जो एरिया है यह बिल्कुल फ्लैट नजर आएगा और यहाँ पर एक क्रॉस का साइन बनता हुआ आप देख पाएंगे। इस तरह का क्रॉस का चिन्ह बनना, यहाँ पर इस तरह का चिन्ह होना बिल्कुल भी अच्छा चिन्ह नहीं माना जाता। इस तरह का क्रॉस सूर्य पर्वत पर बनने से नेटिव को बेवजह का डिफेम मिलने की संभावनाएं बढ़ती हैं और व्यक्ति को जीवन में बहुत अधिक यश नहीं मिल पाता। ऐसा चिन्ह होने से नेटिव अपने रिलेटिव्स के लिए, अपने मित्रों के लिए, अपने करीबी लोगों के लिए कितना भी उनकी हेल्प कर ले, उनके लिए कितने भी काम कर ले, बदले में कोई इनाम, कोई एप्रिसिएशन उन्हें नहीं मिल पाती। यहाँ पर इस तरह का फ्लैट सूर्य पर्वत होना और सूर्य पर्वत पर ऐसा चिन्ह होना नेटिव को थोड़े नकारात्मक रिजल्ट दे सकता है। अगर हम बात करें इनके बुध पर्वत की, बुध पर्वत का एरिया काफ़ी उभरा हुआ है। एक स्ट्रॉन्ग मरकरी माउंट, एक लंबी मरकरी फिंगर का होना नेटिव के स्ट्रॉन्ग कम्युनिकेशन स्किल्स को तो इंडिकेट करता ही है, साथ ही साथ ऐसे व्यक्ति की पूर्वानुमान की क्षमता भी काफ़ी स्ट्रॉन्ग होती है। बात करते हैं इनकी मेजर लाइंस की, तो सबसे पहले हम बात करेंगे इनकी हार्ट लाइन की। तो आप यहाँ पर देख पाएंगे इनकी जो हार्ट लाइन है कुछ इस तरह से आगे बढ़ती हुई एक स्ट्रेट हार्ट लाइन, जिसमें से एक ब्रांच निकलकर ऐसे एक विष्णु सिंबल, एक वी टाइप का सिंबल बनाती हुई आपको नजर आएगी। इस तरह का चिन्ह का बनना बहुत ही भाग्यशाली माना जाता है। जिनकी भी हथेली पर ऐसा वी सिंबल हार्ट लाइन के अंत में बनता है, ऐसा व्यक्ति अगर ईमानदारी के रास्ते पर चलता हुआ जीवन में काम करता रहे तो बहुत अच्छी तरक्की जरूर पा लेता है। लेकिन इसके बिल्कुल ऑपोजिट, अगर ऐसा व्यक्ति गलत रास्ते पर चलकर बेईमानी से धन कमाने की कोशिशें करने लगे तो जीवन में बड़ी दिक्कतें आ सकती हैं और तरक्की रुक भी सकती है। इसीलिए जिनके हाथ पर भी इस तरह का चिन्ह हार्ट लाइन के अंत में बनता है, उन्हें हमेशा यही सजेस्ट करता हूं कि हमेशा ईमानदारी के रास्ते पर ही चले, ताकि आपके जीवन में बड़ी दिक्कतें आपको परेशानी ना दें। आप यहाँ पर देख सकेंगे हार्ट लाइन ओवरऑल काफ़ी अच्छी है, लेकिन लास्ट में चलकर कुछ डाउनवर्ड ब्रांचेस भी आपको यहाँ पर देखने को मिलेंगी, जिसकी वजह से इमोशनल सेटबैक्स मिलने की संभावनाएँ रहती हैं और नेटिव को लेटर एज में चलकर ब्लड प्रेशर जैसी, कोलेस्ट्रॉल जैसी दिक्कतें होने की संभावनाएँ भी बढ़ती हैं। अगर हम बात करें इनकी लाइन ऑफ माइंड की, आप देखेंगे माइंड लाइन काफ़ी लंबी है और यह रेखा बिल्कुल हथेली के दूसरे किनारे तक, दूसरे शोर तक पहुँचती हुई आपको नजर आएगी। इस तरह की लंबी मस्तिष्क रेखा का होना मेमोरी के लिहाज से बहुत अच्छा होता है। ऐसे व्यक्ति की मेमोरी काफ़ी स्ट्रांग रहती है, लेकिन थोड़ी सी झुकी हुई रेखा होने की वजह से ओवर थिंकिंग की समस्या का सामना नेटिव को करना पड़ सकता है और इस तरह की लंबी रेखा का झुके हुए होना नेटिव को थोड़ा स्ट्रेस या तनाव दे सकता है। ऐसी रेखा होने की वजह से ऐसे व्यक्ति पुरानी से पुरानी बातों को याद रखने की क्षमता रखते हैं, जिस वजह से कई बार मूव ऑन कर पाने में इन्हें दिक्कतें होती हैं और जीवन में थोड़ा स्ट्रेस बना रहता है। अगर हम इनकी जीवन रेखा की बात करें तो आप देखेंगे जीवन रेखा कुछ इस तरह से आपको काफ़ी अच्छी लेंथ में नजर आएगी। एक लंबी जीवन रेखा का होना लगभग 75 से लेकर 80 के बीच की एज को इंडिकेट करता है। इनकी जीवन रेखा के लास्ट में चलकर आपको एक फिश नुमा आकृति बनती हुई भी नजर आएगी। यह शेप जो आप यहां पर देख पाएंगे, इस तरह की शेप आपको इनके हाथ में केतु पर्वत के ऊपर, यह जो एरिया रहता है केतु का एरिया रहता है, यहां पर यह बनती हुई नजर आएगी। इस तरह का चिन्ह हाथ में बनना जीवन में कई बार लॉन्ग डिस्टेंस ट्रैवल देता है। ऐसा चिन्ह होने से जीवन में कई बार अचानक धन लाभ मिलने की संभावनाएं बढ़ती हैं। नेटिव को शेयर मार्केट से, लॉटरी से, इंश्योरेंस या इनहेरिटेंस के जरिए भी धन का लाभ होने की संभावनाएं प्रबल रहती हैं। अगर हम इनके शुक्र पर्वत की बात करें तो आप यहां पर देख पाएंगे यह जो एरिया है शुक्र पर्वत का एरिया कहलाता है। उभरा हुआ शुक्र पर्वत जीवन में हर तरह की सुख सुविधाओं को इंडिकेट करता है, लेकिन यहाँ पर इस तरह की आड़ी रेखाएं जिन्हें हम वरी लाइंस कहते हैं और इनको क्रॉस करने वाली रेखाएं भी अगर मौजूद हों तो इनकी वजह से नेटिव को अपनी मैरिड लाइफ में, अपने पारिवारिक जीवन में समस्याओं का सामना करना पड़ सकता है। आप देख सकते हैं इनके हाथ में गार्डियन एंजल लाइन भी मौजूद है, जो जीवन रेखा से बिल्कुल अंदर की तरफ आपको नजर आएगी। यह जो रेखा है जीवन रेखा है। यहां पर एक बारीक लाइन आप देख पाएंगे कुछ इस तरह की। इस तरह की रेखा को गार्डियन एंजल लाइन कहा जाता है और जिनके हाथ में यह रेखा होती है ऐसे व्यक्ति को ऐसे व्यक्ति के ऊपर भगवान की विशेष कृपा रहती है। ऐसा व्यक्ति जब भी किसी मुसीबत में होता है तो कोई ना कोई गार्डियन एंजल ऐसे व्यक्ति की मदद करता है। कुछ ना कुछ अद्भुत शक्तियाँ ऐसे व्यक्ति के लिए जीवन में हमेशा कार्य करती रहती हैं। ऐसा चिन्ह होना नेटिव को काफ़ी लकी बनाता है। ऐसा चिन्ह होने से नेटिव की सिक्स सेंस भी काफ़ी स्ट्रांग देखी जा सकती है। यहाँ पर एक रेखा का, इनकी जीवन रेखा को काटना अच्छा संकेत नहीं होता। ऐसी जो रेखाएँ हैं, यह रेखाएँ स्ट्रेस लाइंस कहलाती हैं और ऐसी स्ट्रेस लाइंस अगर हाथ में हो तो नेटिव को कुछ ना कुछ परेशानियाँ जीवन में लगातार बनी रहती हैं। चंद्र पर्वत की बात की जाए तो चंद्र पर्वत का एरिया काफ़ी बेहतर है। यहाँ पर मून एरिया के ऊपर कोई भी नेगेटिव चिन्ह नहीं है, जिसकी वजह से नेटिव की मेंटल स्टेबिलिटी बेहतर रहती है। लेकिन मस्तिष्क रेखा का नीचे की तरफ़ झुकना, इस तरह से चंद्र पर्वत की तरफ़ बढ़ना नेटिव को थोड़ी ओवर थिंकिंग की समस्या दे सकता है। ऐसी रेखा होने से नेटिव को ओवर थिंकिंग की वजह से थोड़ा स्ट्रेस या तनाव रहने की संभावनाएँ भी बढ़ जाती हैं। तो दोस्तों, ये कुछ एनालिसिस थे इनके हैंड के बारे में और मेरी कोशिश यही रहती है कि सभी सवालों के जवाब एक ही वीडियो के थ्रू दे पाऊँ, लेकिन फिर भी कोई ना कोई चिन्ह या सवाल रह जाता है तो इनसे रिक्वेस्ट है कि अगर इनका कोई क्वेश्चन पेंडिंग है तो मुझे WhatsApp पर मैसेज करें। मेरा वीडियो वॉच करने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।